हम लोग देखते हैं मार्क्स की रचनाएँ। मार्क्स ने किन किन पुस्तकों की रचना की है और आज उन्हें किन किन ग्रंथों के रचनाकार के रूप में जाना जाता है। यह समझ लें कि बहुत सी पुस्तकों का मार्क्स ने एंगल्स, उनके मित्र, परम मित्र एंगल्स के साथ भी मिलकर रचना रचे हैं। यहाँ पर मार्क्स की, की रचना को देखें, इसके पहले हम यह देखते हैं कि लिखने की उन्हें आज़ादी, लिखने का विचार, लिखने की रुचि उनको बचपन से ही था। जब वे प्रारंभिक कक्षा में पढ़ते थे उसी समय जो उन्होंने निबंध चुना था पेशा चुनने के संबंध में एक तरुण के विचार, उसी समय, उस समय उनकी उम्र मात्र सत्रह वर्ष थी। तो लिखने का शौक और विचारों की श्रृंखला बाल्यकाल में ही विकसित हो रही थी। और वहीं जेना विश्वविद्यालय में जब उन्होंने अपना एक व्याख्यात्मक निबंध प्रस्तुत किया, उनमें उसका शीर्षक था डेमोक्रिटस और एपिक्यूरस के प्रकृति में दर्शनों में अंतर। यहाँ पर भी उनके निबंध से पता चलता है कि उनका दृष्टिकोण काफी भाववादी था। और हम यह भी देखते हैं मार्क्स को उस व्याख्यात्मक निबंध पर ही अप्रैल सन 1841 में दर्शन शास्त्र के डॉक्टरेट की उपाधि मिली थी। उनके डॉक्टरल का थीसिस जो था उनका शीर्षक था ग्रीक विचारक एपिक्यूरस एवं डेमोक्रिटस की दार्शनिक व्यवस्थाओं का तुलनात्मक अध्ययन, the difference between the Democritean and Epicurean philosophies of nature. हम यह भी देखते हैं कि मार्क्स की इच्छा बॉन विश्वविद्यालय में प्रोफेसर बनने की रही, परंतु कई कारण से वे प्रोफेसर नहीं बन सके। तो सन 1842 में वे राइनिश ज़ाइटुंग पत्रिका के संपादक बने। और यह भी देखते हैं कि उस समय जो एशिया और जर्मनी में उसमें राजनीतिक और धार्मिक उत्पीड़न की जो वातावरण था उनके विरुद्ध आम जनता के हितों के पक्ष में उन्होंने अपनी आवाज को उठाई और उसमें वो लिखे। फ्रांस में वर्ग संघर्ष 1848 से 1850 नामक अपनी रचना में मार्क्स ने सर्वहारा अधिनायकत्व के प्रसिद्ध सूत्रवाक्य का प्रयोग किया है और अपनी उस रचना फ्रांस में वर्ग संघर्ष अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ पचास में उन्होंने स्पष्ट रूप से यह बताने का प्रयत्न किया है कि वैज्ञानिक समाजवाद विभिन्न प्रकार के पूंजीवादी, निम्न पूंजीवादी और कल्याणकारी समाजवाद से भिन्न है। वे कहते हैं वैज्ञानिक समाजवाद क्रांति के अस्थायित्व की घोषणा है। वह सामान्य रूप से सभी वर्ग विभेदों को दूर करने, उन विभेदों के आधार पर बने सभी प्रकार के उत्पादन संबंधों को तोड़ने, उत्पादन संबंधों के अनुरूप बने सामाजिक संबंधों को नष्ट करने जैसे सामाजिक संबंधों से पैदा होने वाले सभी विचारों में क्रांति लाने के लिए एक अति आवश्यक संक्रमणकाली व्यवस्था के रूप में सर्वहारा वर्ग के अधिनायकत्व की घोषणा वे मानते हैं।
कार्ल मार्क्स की पुस्तक, दूसरी पुस्तक on on the Jewish question 1843 में आती है। वे कहते हैं, पैसा पैसा महत्वपूर्ण है, पैसा ईश्वर से महत्वपूर्ण है। धन मनुष्य के श्रम एवं जीवन का सार है। धन ईश्वर से महत्वपूर्ण है, धन मनुष्य के श्रम एवं जीवन का सार है। यह सार उस पर प्रभुत्व जमाता है और मनुष्य उस धन की पूजा करता है। मनुष्य उस धन की पूजा करता है। उनकी दूसरी अन्य पुस्तक देखते हैं, पेरिस पांडुलिपि, इकोनॉमिक एंड फिलोसॉफिकल मैन्युस्क्रिप्ट 1844 और कहा जाता है कि यह इकोनॉमिक्स एंड फिलोसॉफिकल मैन्युस्क्रिप्ट 1844 अठारह में प्रकाशित हुई, लिखी गई थी 1844 में, लेकिन प्रकाशित अठारह में हुई थी। और कहा यह भी जाता है कि यह पुस्तक तो 1932 तक अज्ञात ही थी। और पेरिस पांडुलिपि में मार्क्स ने अपने सिद्धांत को बताया है और वे कहते हैं मानव का सार श्रम है। The human essence is labour. व्यक्ति अपनी नैतिक क्षमता, तर्क क्षमता, बुद्धिक क्षमता, विचारों के कारण नहीं, बल्कि दूसरे पशुओं से यदि वह अलग है तो इसका कारण व्यक्ति का श्रम है, लेबर है। और श्रम करने की क्षमता का अर्थ है प्रकृति के साथ मानव की अंतःक्रिया, जिस कारण वह अपने मानसिक एवं शारीरिक श्रम द्वारा प्रकृति को अपनी आवश्यकता अनुसार ढाल लेता है, ढाल लेता है। उनकी 1845 में लिखी पुस्तक द जर्मन आइडियोलॉजी है। लेकिन कहा जाता है कि यह पुस्तक उन्होंने सबसे पहले लिखी द जर्मन आइडियोलॉजी, और जर्मन आइडियोलॉजी में वे द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की चर्चा करते हैं, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की चर्चा करते हैं। वहीं अगर कहा जाए कि पहली प्रकाशित पुस्तक तो कहा जाता है कि द होली फैमिली 1845 में उनकी पहली प्रकाशित पुस्तक है। वहीं 1845 में ही thesis on Feuerbach, thesis on Feuerbach 1845 में, और इसमें वे कहते हैं कि समस्या व्याख्या की नहीं बल्कि दुनिया को बदलने की है। कल्पना लोकी समाजवादियों की उन्होंने आलोचना की है मार्क्स ने इस पुस्तक में। और थ्योरिस थीसिस ऑन फायरबाख में लिखते हैं कि दर्शन का अंतिम कार्य केवल वास्तविकता को समझ लेना ही नहीं है, बल्कि समझकर उसे बदल देना भी है। अपने कार्य से मनुष्य वर्तमान परिस्थितियों में आमूलचूल बदलाव ला सकता है।
उनकी अन्य पुस्तक अठारह में लिखी गई द पॉवर्टी ऑफ़ फिलोसफी, दर्शन शास्त्र की दरिद्रता। द पॉवर्टी ऑफ़ फिलोसफी अठारह में दर्शन शास्त्र की दरिद्रता। वहीं कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो 1848 में लिखी गई the communist manifesto. Communist manifesto में जो महत्वपूर्ण बातें गई, कही गई है, कामगारों का कोई देश नहीं होता, श्रमिक का कोई देश नहीं होता। दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, तुम्हारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है, तुम्हारे पास सिर्फ़ जंजीरें हैं। और तुम्हारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है, खोने के लिए तुम्हारे पास सिर्फ़ जंजीरें हैं, जबकि पाने के लिए पूरा संसार है। तुम कुछ नहीं खोगे, खोगे तो जंजीर और पाओगे तो पूरा संसार। वे कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में कहते हैं, अभी तक का इतिहास वर्ग संघर्ष का इतिहास है। ज़ाहिर है मजदूर के पक्ष में वे अपनी बात रखते हैं और कहते हैं राज्य पूंजीपतियों की कार्य समिति है। राज्य को पूंजीपति का संस्था मानते हैं, उसकी कार्य समिति के रूप में देखते हैं और कहते हैं दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ। उनकी एक अन्य पुस्तक द माइजरी ऑफ़ फिलोसफी भी है। 1850 में the class struggle in France, the class struggles in France 1850 में, वहीं अठारह में critique of political economic, critique of political economy अठारह ईस्वी में। अठारह में उनकी पुस्तक value price and profit, value price and profit अठारह ईस्वी में, और इसमें अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत का ज़िक्र है। अतिरिक्त मूल्य से तात्पर्य यह समझ लें कि यहाँ पर कहा जाता है कि जो कुछ भी किसी उत्पादन पर लाभ होता है वह श्रम पर होता है, जिसके हिस्सेदार श्रमिक होते हैं। वहीं जो पूंजीपति होते हैं सारा पैसा तो वो ले लेते हैं और इस तरह अतिरिक्त मूल्य, अतिरिक्त जितना लाभ होता है वे ले लेते हैं। मजदूर को सिर्फ जीवन निर्वाह के लिए मजदूरी सौंप दिया जाता है। और वे कहते हैं जैसे एक उदाहरण कि कोई वस्तु पर यदि एक सौ रुपया लाभ होता है तो पूंजीपति श्रमिक को मान लिया जाए चालीस रुपया देता है और खुद साठ रुपया ले लेता है। या जबकि होना यह चाहिए कि उस उसमें श्रम लगा है उस उत्पाद वस्तु के उत्पादन पर, लेकिन यहाँ पर पूंजीपति शोषण कर लेते हैं। ये सही है अतिरिक्त मूल्य, अतिरिक्त मूल्य अति, वह खुद हड़प लेता है पूंजीपति, यही चीज है अतिरिक्त मूल्य। और उनकी सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ तीन वॉल्यूम में प्रकाशित हुआ है दास कैपिटल। यह साम्यवादियों के लिए बाइबल कहा जाता है। पहला वॉल्यूम अठारह सौ सड़सठ में उनके जीते जी, और दो वॉल्यूम अठारह सौ पचासी में और तीसरा अठारह सौ अठारह चौरानवे में, जो कि उनकी मृत्यु के बाद उनके मित्र एंगल्स द्वारा प्रकाशित किए गए। दास कैपिटल का प्रथम खंड उनके जीवन काल में, दूसरा और तीसरा खंड उनके जीवन काल में प्रकाशित नहीं हो सका, लेकिन एंगल्स ने अठारह में, अठारह में प्रकाशित कराया। और यह समझ लें कि कैपिटल दास कैपिटल कार्ल मार्क्स की एक अनुपम then है। और कार्ल मार्क्स जिनके की सिद्धांतों को व्यवहारिक जामा अमली जामा पहनाया लेनिन ने लेनिन ने कहा था यह ग्रंथ ही वह मुख्य और बुनियादी रचना है जिसमें वैज्ञानिक समाजवाद की व्याख्या की गई है। इस ग्रंथ में सर्वहारा वर्ग के ऐतिहासिक कर्तव्य निर्धारित कर दिए गए, सैद्धांतिक बातें बताई गई, समाजवादी क्रांति और सर्वहारा के अधिनायकत्व का गहन दार्शनिक और अर्थशास्त्रीय ढंग से विश्लेषण किया गया। एक विद्वान हुए स्तेपानोवा, उन्होंने कहा है कि मार्क्स की यह महान रचना पूंजीवादी गुलामी के विरुद्ध सर्वहारा के वर्ग संघर्ष में उसका एक सैद्धांतिक अस्त्र है। और यही सब कारण है कि दास कैपिटल को समाजवादियों का बाइबिल कहा जाता है। अठारह में एटीन्थ लुई बोनापार्ट, जिसमें राज्य की सापेक्ष स्वतंत्रता का वर्णन किया गया है। अठारह सौ अठारह में सिविल वार इन फ्रांस, वहीं 1875 में क्रिटिक ऑफ गोथा प्रोग्राम 1875 ईस्वी में इसमें गोथा प्रोग्राम की आलोचना की गई है। मार्क्स ने सर्वहारा की तानाशाही का समर्थन किया है। इसके तहत मार्क्स यूरो साम्यवाद की आलोचना करते हैं। यूरो साम्यवाद अर्थात लोकतांत्रिक समाजवाद के आलोचना करते हैं और स्वयं को अराजकतावाद एवं गोथा प्रोग्राम से अलग बताते हैं वे। यहाँ पर यह भी समझने वाली बात है कि द होली फैमिली 1845, द जर्मन आइडियोलॉजी 1845 और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो 1848, इन सारी पुस्तकों का लेखन मार्क्स एंगल्स के साथ मिलकर करते हैं।